Prime Minister of Canada Mister Justin Trudeau ने दिसंबर में एक मैंडेट लेटर लिखा था, ठीक है, इमिग्रेशन को, शॉन फ्रेजर को, कि आप प्रोसेसिंग फास्ट कीजिए, और उसमें बहुत सारे पॉइंट्स उन्होंने हाईलाइट किए थे। तो उस हिसाब से एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि न्यू ईयर में प्रोसेसिंग है जो फास्ट होगी। ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है आप सभी के लिए, because इस वीडियो में बहुत ही बड़े अपडेट्स आपके साथ शेयर करने, स्पेशली Canada immigration के सबसे पहले प्रोसेसिंग के ऊपर बात होगी कि आने वाले दिनों में Canada की जो एप्लीकेशन की प्रोसेसिंग है वो स्लो होने वाली है। उसके पीछे रीज़न क्या है मैं आपको वीडियो में डिस्कस करूंगा। उसके बाद विजिटर वीज़ा वालों के लिए इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है। उसके बाद क्या डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, केयर गिवर्स के बारे में भी इंपॉर्टेंट अपडेट है। स्पेशली नैनी वाले कहते हैं कि आप हमारे ऊपर वीडियो नहीं बनाते। Open work permit, close work permit के कुछ रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं और रेगुलर बेसिस पे रिजल्ट आ रहे हैं, उस चीज़ के ऊपर बात करेंगे। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट अपडेट है T R to P R program, उसकी जो डेडलाइन है वो एक्सटेंड कर दी गई है रिजल्ट्स की स्पेशली। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। और उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो, kindly subscribe my channel and press on the bell icon, because हमेशा कोशिश करता हूँ एक जेन्युइन, एक ऑथेंटिक, एक ट्रांसपेरेंट इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूँ। किसी भी तरह की वीज़ा एप्लीकेशन आप हमारे साथ प्रोसेस करना चाहते हो, स्टूडेंट वीज़ा, एसओपी में कोई हेल्प चाहिए, then you can contact us any time. सबसे पहले ट्रैवल के बारे में बात करेंगे। डे बाय डे जब भी मैं सोशल मीडिया पर कोई पोस्ट डालता हूँ या व्हाट्सएप पर जो भी लोग कनेक्टेड हैं वो टच में हैं और पूछते हैं कि क्या आने वाले दिनों में ट्रैवल बैन इम्पोज हो सकता है। Canada ने नई कोई ट्रैवल एडवाइजरी जारी की है। बेसिकली Canada ने ट्रैवल एडवाइजरी में कुछ अपडेट्स, कुछ चेंजेस लेकर आए हैं, लेकिन वो इतना इफेक्ट नहीं डालेंगी, वो नॉर्मल है उस, और उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, आप वहां से रीड कर सकते हो। उसके बाद जो चिंता का विषय है वो कोविड केसेस है। एक दो मिनट में इस चीज़ के ऊपर बात करना चाहता हूँ। कोविड के केसेस क्यों चिंता का विषय है? आप सभी ने एक्सपीरियंस किया था कि लास्ट अप्रैल में 2021 में जब Canada ने फ्लाइट बैन इंपोज किया था स्पेशली इंडिया के लिए, तब कोविड के केसेस अराउंड थ्री फिफ्टी, तीन लाख पचास हज़ार के करीब थे, अराउंड फोर लाख थे जब Canada ने इंडिया से फ्लाइट सस्पेंड कर दी थी। अब डेली बेसिस से जैसे कोरोना की situation day by day out of control हो रही है, और यहाँ पर मैं एक फिगर आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, जैसे कि थर्टीन ऑफ जनवरी को, ठीक है, इंडिया में कोविड के केस जो नए आए हैं टू लाख फिफ्टी थाउजेंड प्लस, यानी कि टू लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड के करीब कोविड के केस रिकॉर्ड हुए हैं। और पिछले दस दिन में जो स्पीड है, I think एक और दो जनवरी को जो कोविड के केसेस थे नियर अबाउट थर्टी थाउजेंड के करीब थे, और जो इंक्रीमेंट देखने को मिला है उसको लेकर लोग बहुत ही ज़्यादा डर रहे हैं। बट इसमें एक अच्छी बात यह है कि कोविड का ये जो नया वेरिएंट आया है, ठीक है, इसमें जो डेथ रेट है वो बहुत ही कम है, ये अच्छी बात है। तो इंडिया में कंटिन्यूसली केस राइज हो रहे हैं, बट अभी तक कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट किसी भी कंट्री से इंडिया को बैन करने को लेकर नहीं आई है, स्पेशली हांगकांग ने किया ये चीज़, उन्होंने Canada को भी बैन किया, बट इंडिया वालों को घबराने की ज़रूरत अभी नहीं है। बट हाँ, अगर इसी पेस से कोविड के केसेस इंक्रीज होते रहे देन हमें ज़रूर सोचना पड़ेगा कि maybe a problem, maybe a travel ban, but be ready for it. Another thing is that Canada में जो कोविड की स्पाइक एक आई थी वो अब स्टेबल हो चुकी है और Canada में डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस हैं उनको ओपन करने के लिए वो सोच रहे हैं। सबसे पहले को जो डगफोर्ड है वहाँ के प्रीमियर, ऑन्टारियो में नेक्स्ट वीक से जो स्कूल्स हैं वो ओपन हो रहे हैं, ठीक है। और जो कोविड के केसेस रिसेंटली रिकॉर्ड हुए हैं नियर अबाउट थर्टी थाउजेंड के प्लस हुए हैं। तो ऐसे में एक्सपेक्ट कर सकते हैं बहुत सारी चीज़ें, बट अभी कोई श्योर नहीं है। इंडिया में भी कोविड के केस जैसे एज कंपेयर टू ट्वेल्व जनवरी को जो कोविड के केसेस थे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के करीब थे, ठीक है। तो ज़्यादा स्पाइक नहीं आया, बट चिंता का विषय अभी भी है। सो, बात करते हैं हमारे मेन टॉपिक के ऊपर, प्रोसेसिंग क्यों स्लो रहेगी और एफएसडब्ल्यू के बारे में क्या अपडेट है। देखिए, बहुत सारे लोगों को एक्सपेक्टेशन थी कि Canada एफएसडब्ल्यू के ऊपर बात कर सकता है, ठीक है। विजिटर वीज़ा की बात भी मैं इस वीडियो में करूंगा, तो बने रहिए वीडियो के साथ, स्किप बिल्कुल मत करना, क्योंकि मैं हमेशा यही कोशिश करता हूँ एक कंप्लीट वीडियो बनाऊं, कंप्लीट शो बनाऊं जिसमें काफ़ी सारी जो अपडेट्स है कवर हो जाए। तो जो एफएसडब्ल्यू के ड्रॉ है, एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि जनवरी की स्टार्टिंग में जो है आ सकते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। दूसरी चीज़, प्रोसेसिंग स्लो रह सकती है, उसका रीज़न है कोविड नाइन्टीन के केसेस इंडिया में राइज होने। और ये चीज़ एक्सपीरियंस हमने लास्ट ईयर भी की थी और फर्स्ट क्वार्टर है जो इस साल का, मुझे लगता है कि अगर ऐसे स्पाइक आई तो डेफिनेटली ये फरवरी में प्रोसेसिंग को इफेक्ट करेगी ही करेगी। It's a right truth. After that important update जो मैंने आपके साथ शेयर करनी थी विजिटर वीज़ा वालों के लिए। बहुत सारे लोग Canada ट्रैवल कर रहे हैं विजिटर वीज़ा के ऊपर, ठीक है, बट पोर्ट ऑफ एंट्री से रिसेंट कुछ लोगों से बात हुई है, प्रॉब्लम आ रही है। प्रॉब्लम कहां पर आ रही है पोर्ट ऑफ एंट्री में और किन लोगों को दिक्कत आ रही है? आपने देखा कि Covid day by day increase हो रहा है, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज कह रही हैं this is a not right time to travel anywhere. Canada की भी पोस्ट आप देख रहे हैं, इंडिया भी कह रहा है कि आप ट्रैवल ना कीजिए, ठीक है। फिर भी हम ट्रैवल कर रहे हैं, हमारे पास वीज़ा है, नो डाउट आपका जाना जायज़ है, बट पोर्ट ऑफ एंट्री पे जब आप अपनी रिटर्न टिकट दिखाते हो तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करती है। आपकी विजिट ट्वेंटी डेज की है, आपकी विजिट एक मंथ की है, that's right, no worries. But जब आप इंडिया से ट्रैवल करते हो फॉर टूरिज्म और आपकी जो रिटर्न टिकट होती है और उसकी डेट होती है उससे चार मंथ या पाँच मंथ आगे की, then there is a question mark कि इतना समय Canada ने, Canada में आपने क्या करना है। घूमने वाली प्लेसेस बहुत ज़्यादा क्लोज है, रेस्टोरेंट्स क्लोज हो रहे हैं, जिम, जिम्स में जो है वो रिस्ट्रिक्शंस लगा रहे हैं, तो आपने क्या करना है? तो प्लीज़ जब भी आपने Canada ट्रैवल करना है, पोर्ट ऑफ एंट्री पे बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आई है, ठीक है, आपको प्रॉब्लम ना आए, प्लीज़ अपना जो ट्रैवल प्लान है, ठीक है, उतना ही रखें जिससे आपको एंट्री मिल सके। बाद में एक्सटेंशन पॉसिबल है, then you can take extension, but starting में अगर ये चीज़ करोगे डेफिनेटली आपको डेपुटेशन फेस करनी पड़ सकती है। और दूसरी एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, जो लोग भी Canada में अपना वर्क परमिट अप्लाई करना चाहते हैं, विजिटर वीज़ा के स्टेटस पर हैं, उनकी जो डेडलाइन है वो 28 फरवरी 2022 है। उससे पहले आप अपना वर्क परमिट है जो अप्लाई कर सकते हैं। कोविड नाइन्टीन के कारण Canada ने ये चीज़ कही थी, then you can definitely apply for your work permit. अब आ जाते हैं T R to P R programme introduce क्यों किया गया, क्या बेनिफिट निकले उसके, किन लोगों को अभी भी उस चीज़ से प्रॉब्लम आ रही है और किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, उस चीज़ के ऊपर बात करते हैं। Canada ने देखा कि दैट ईयर 2021 में जो आउटलैंड एप्लीकेशंस हैं, ठीक है, <coughs> उनको जो प्रोसेस करना वो डिफिकल्ट हो रहा है। तो इसको देखते हुए उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट पाथवेज लेकर आए, जिसमें एक फेमस पाथवे था T R to P R programme, और उसमें एक कैटेगरी थी जिसमें इंटरनेशनल ग्रेजुएट्स को अप्लाई करना था और 90,000 एप्लीकेशन उन्होंने एक्सेप्ट करनी थी। हुआ क्या वहां पर 24 आवर्स, आई थिंक 24 आवर और 48 आवर्स के बीच में वो एप्लीकेशन फिलअप हो गई, ठीक है। Canada ने कहा था कि हम इन एप्लीकेशंस को प्रोसेस करेंगे, और क्योंकि अगर उन्होंने अपना टारगेट जो 4 लाख इमिग्रेंट्स का 2021 में अचीव किया है, तो इसमें बहुत बड़ा role T R to P R जो एप्लीकेशंस है उनका है। तो बहुत सारी एप्लीकेशन जो प्रोसेस हुई, लेकिन अभी भी 70% एप्लीकेशन प्रोसेस हो चुकी हैं, 30% एप्लीकेशन पेंडिंग में है। बट उस चीज़ के ऊपर मैं आपको एक चीज़ कहना चाहता हूँ, जो उसकी डेडलाइन है प्रोसेसिंग की, उन्होंने थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022 कर दिया T R to P R application वालों की। तो आपका तो जो बैकलॉग है डेफिनेटली वो क्लियर करेंगे ही करेंगे। और दूसरा बड़ा रीजन प्रोसेसिंग स्लो होने में जो मुझे लग रहा है क्यों स्लो कर रहे हैं, they are particularly focusing on the backlog. Backlog के ऊपर वो क्यों बात कर रहे हैं, क्योंकि बैकलॉग के ऊपर क्यों वर्क कर रहे हैं, डेली बेसिस पे वो इंसल्ट फील कर रहे हैं इन दी पार्लियामेंट। पार्लियामेंट में जो कंजर्वेटिव पार्टी के डेफिनेटली जो ओपोजिट साइड वाला होगा, अगर वो पावर में नहीं होगा तो जो भी आप काम करेंगे उसके ऊपर वो एक क्वेश्चन मार्क तो करेगा ही करेगा। तो इसको देखते हुए उनका पर्टिकुलर फोकस बैकलॉग के ऊपर है और रिजल्ट भी हमें देखने को मिले, बट नई एप्लीकेशन की प्रोसेसिंग इफेक्ट हो सकती है ये चीज़ भी। और बैकलॉग में भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ, जो ओवरऑल फिगर देखा है 1.8 मिलियन एप्लीकेशंस का, they are all around the globe. There is जो इंडियन एप्लीकेशंस है वो कंप्लीटली इंडियन एप्लीकेशन नहीं है, कितने सेक्शंस में वो डिवाइड हो रहा है ये चीज़ डिपेंड करती है। तो इंडियंस को भी वरी करने की जरूरत नहीं है, बिकॉज इंडिया में के जो लोग की एप्लीकेशन है वो परसेंटेज में है, ठीक है, तो घबराने की कोई बात नहीं है। उसके बाद बात करेंगे केयर गिवर वालों की। केयर गिवर का जो नया प्रोग्राम है, आपको पता है कि फर्स्ट जनवरी से they are accepting the application care giver में, ठीक है। उसमें स्पेशली दो चीजें हैं। फर्स्ट जो प्लान ए है उसमें जो इनलैंड एप्लीकेशन है वो अप्लाई कर सकते हैं, प्लान बी है उसमें आउटलैंड एप्लीकेशन अप्लाई कर सकते हैं। बट यहाँ पर वही फैक्टर एक बार फिर से आ रहा है।
वही फैक्टर एक बार फिर से क्यों आ रहा है, क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, क्योंकि नई एप्लीकेशन वो एक्सेप्ट कर रहे हैं but they are not focus, वो फोकस नहीं कर रहे हैं उन एप्लीकेशंस के ऊपर जो पेंडिंग है। तो what they are expecting, it's difficult to predict any timeline. मैं हमेशा हर वीडियो में कहता हूं कि कोई भी टाइमलाइन प्रिडिक्ट करनी बहुत मुश्किल है। आज मेरी किसी से फोन, फ़ोन के ऊपर बात हो रही थी कि सर आप केयर गिवर की एप्लीकेशंस के बारे में बात नहीं करते। मैंने उनको बताया कि दैट मैं क्या बात करूं, जो ऑलरेडी आपकी एप्लीकेशन इन प्रोसेस है, आपने वेब फॉर्म डाल दिया, आपने हाई कमीशन को ईमेल कर दी, अगर वो स्टिल बोल रहे हैं कि that you have to wait, then you have to wait, there is no any alternative way to process your application. तो इसके ऊपर भी वर्क होगा। बट एक चीज़ मैंने एक्सपीरियंस किया कि पिछले कुछ दिनों से ओपन वर्क परमिट के जो केसेस हैं उनके रिवर्ट आने स्टार्ट हो गए हैं। जी हाँ, और ज़्यादातर एप्लीकेशन है जो 2020 की एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन की प्रोसेसिंग किन एप्लीकेशंस की इफेक्ट करेगी मैं आपको बता देता हूं कि विजिटर वीज़ा की एप्लीकेशंस के रिजल्ट इफेक्ट हो सकते हैं, because as Canada always said that this is a not a right time to travel to Canada for Canadians and sorry outside Canada for Canadians, and this is a not right time to travel for anywhere in the world uh, due to this COVID pandemic. तो ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। ये थी आज की मेरी इंपॉर्टेंट वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तकरीबन मैंने सभी जो टॉपिक स्टार्टिंग में डिस्कस किए थे आपके साथ वो कवर कर दिए। अगर फिर भी कोई टॉपिक रह गया या कोई क्वेश्चन है आपका तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, बिकॉज मैं हमेशा यही कोशिश करता हूँ कि सॉरी एक चीज़ आपके साथ डिस्कस करनी ज़रूरी है। क्यूबिक में जब टेम्प्रेरी फॉरेनर वर्कर्स जाते थे, क्योंकि Canada में एक सिस्टम है कि आप अपनी जो कंपनी है, ठीक है, उसमें 10% से ज़्यादा आउटलैंड जो टेम्प्रेरी फॉरेनर वर्कर्स हैं उनको हायर नहीं करते कर सकते, ठीक है। बट रिसेंटली क्यूबिक ने जो वो कोटा 10% का था वो 20% के ऊपर चला गया है। अब क्यूबिक की जो कंपनीज हैं, ठीक है, वो 20% आउटलैंड है जो फॉरेन वर्कर हायर कर सकती हैं। ऑन्टारियो में ये चीज़ 10% है, बट आने वाले दिनों में एक्सपेक्ट की जा रही है due to labour shortage. Quebec ने काफ़ी ज़्यादा लेबर शॉर्टेज फेस की, इसको देखते हुए उनको ये चीज़ इंप्लीमेंट की है। Definitely we can expect this thing in Ontario also. So hope you guys you enjoy this video and please subscribe our YouTube channel, as I always try to provide an up-to-date and authentic information regarding the various aspects of Canadian immigration. So stay tuned. So please subscribe our YouTube channel. Thank you.